नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali. Grahon Ka Khel कार्यक्रम के इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का विषय है, क्या ऑफिस के डेस्क पर Money Plant या कोई और प्लांट लगाने से नौकरी बदलना, नौकरी में बदलाव, Promotion, सैलरी हाइक हो सकती है? जी हाँ, हो सकती है, लेकिन कैसे वो जानेंगे। वास्तु दोष न सिर्फ आपके घर पर मौजूद रहता है, बल्कि यह आपके बिजनेस और ऑफिस के वास्तु को भी जोड़ता है। आप लोगों ने किसी ऑफिस या बिजनेसमैन के टेबल पर कुछ प्लांट देखे होंगे, स्पेशली Money Plant जरूर देखा होगा। वो इसे क्यों रखते हैं, आज हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे। ऑफिस में काम अच्छा हो यह कौन नहीं चाहता है, चाहे घर से काम करें ऑफिस से, अगर मन शांत होगा तो काम भी अच्छा होगा और आपके काम की प्रोडक्टिविटी भी अच्छी रहेगी। जब भी आप किसी प्लांट को देखते हैं मन खुश हो जाता है और कहते हैं कि प्लांट मन को शांत रखने में एक बहुत अच्छा विकल्प माना जाता है। नाम ही Money Plant है। जैसे जैसे वो ग्रो करेगा आप भी ग्रो करेंगे। वास्तु अनुसार यदि आप ऑफिस डेस्क में प्लांट रखें तो घर के साथ ऑफिस में भी सकारात्मक वातावरण बनाया जा सकता है। आइए जानते हैं कैसे। पहला है लकी बैम्बू। ये शांति और भाग्य को अट्रैक्ट करता है। इसे सुख समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। साथ ही इससे वातावरण शांत रहता है। आप चाहें तो इसे घर के डाइनिंग टेबल पर लगा सकते हैं। लिली प्लांट शांति और खुशहाली का प्रतीक है। यह आपके मूड को स्विंग होने से बचाता है और मूड को बूस्ट करने में मदद करता है। अगर आपके ऑफिस में कोई मेडिटेशन सेंटर है या फिर किसी भी नॉर्थ ईस्ट के कॉर्नर पर आप इस प्लांट को लगा सकते हैं या टेबल के नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में भी लगा सकते हैं। अगर आपके पास किसी भी प्रकार का कोई पौधा लगाने की व्यवस्था नहीं है तो आप जो बैम्बू है वो जमीन से निकलने में वक्त जरूर लेता है, लेकिन निकलने के बाद वो तेजी से बढ़ता है। तो आप बैम्बू का कोई भी ऐसा पोस्टर जिसमें खूब सारे घने सारे बैम्बूज हो, उस पोस्टर को आप अपने लेफ्ट या राइट की वॉल पर ऑफिस में लगा सकते हैं। जेड प्लांट को जापानी Money Plant के रूप में जाना जाता है। इस पौधे को आप अपने ऑफिस डेस्क पर रखते हैं तो आपकी जो प्रेजेंटेशन की क्वालिटी वो शानदार होती है। आपको इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज आते हैं, लोग आपसे अट्रैक्ट होते हैं। एरिका पाम, ये प्लांट नैतिकता और शक्ति का प्रतिनिधित्व करता है। इससे ऑफिस के जो भी एरिया उसके सेंटर में लगाने लगा देना चाहिए, जहां ना तो ज्यादा धूप आए ना कम धूप आए। आपका स्ट्रेस इसको देखते ही कम हो जाएगा। अब कौन से पौधे से दूरी बनानी चाहिए? एक तो देखिए स्पाइकी, शार्प और पॉइंटी प्लांट को कभी भी अपने डेस्क पर नहीं रखें। ये प्लांट नेगेटिव जो अट्रैक्शन पैदा करते हैं और कहीं ना कहीं नेगेटिविटी बढ़ाने का काम करते हैं। बूझे सूखे पौधों को अपने डेस्क से तुरंत हटा लें। ऐसे पौधे आपके आसपास सकारात्मक ऊर्जा को सोख लेते हैं। किसी भी तरह के डेड प्लांट या उससे संबंधित कोई भी फोटो या कोई भी पेंटिंग आपको अपने आसपास नहीं लगाने चाहिए।
जितना घने प्लांट होंगे, जितना अच्छा Money Plant होगा, उतना ही आपका जीवन बेहतर होगा। अगर आपकी कुंडली में शुक्र कमज़ोर है तो आप क्रिस्टल के बोल में अगर Money Plant लगाते हैं तो ज़िंदगी आपकी शानदार हो जाती है, क्रिस्टल की तरह चमकना शुरू हो जाती है। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।